दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel शिखर Study Point पर। तो दोस्तों Uttarakhand Police Bharti का विज्ञापन जारी हो गया है और उसके बाद दोस्तों बहुत से अभ्यर्थियों के बहुत ज़्यादा कमेंट आए, लगभग कि चार पाँच सौ कमेंट से ज़्यादा आगे। लगभग दो वीडियो मैंने बनाई थी पुलिस भर्ती के ऊपर, क्योंकि एक तो पहले संवाद आया था, उसके बाद फिर विज्ञापन आया था। तो बहुत ज़्यादा कमेंट आ गए। अब एक एक को दोस्तों मेरे लिए रिप्लाई देना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है और तब मैं दोस्तों ये वीडियो बना रहा हूँ, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। सबसे पहला है कि एज को लेकर कोर्ट जा रहे हैं कई अभ्यर्थी, ऐसा कह रहे हैं कि हम कोर्ट जा रहे हैं करके। और अगला है कौन सी पोस्ट अच्छी है, एसआई की भर्ती कहाँ चलेगी, लड़कियों के लिए इतने पद, आरक्षी के पद क्यों नहीं है, सिर्फ फायरमैन में क्यों है, पहले फिजिकल होगा, अदर स्टेट वाले भर सकते हैं या नहीं, इसके अलावा सेवा योजना में पंजीकरण होना ज़रूरी है या नहीं, मेरिट कैसे बनती है, ये भी आ रहा है कई अभ्यर्थियों का। तो अलग अलग सवाल है, तो सभी हम दोस्तों देखेंगे इसमें, तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहली बात दोस्तों, जो पहला सवाल है कि एज को लेकर हम कोर्ट जा रहे हैं, कई अभ्यर्थियों के इस तरह के जो तैयारी करने वाले हैं उनके कमेंट आ रहे हैं कि हमारी एज नहीं है, हम इसको लेकर कोर्ट जाएंगे। तो दोस्तों इसमें जो आयु सीमा मांगी गई है वो मैं अभी आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। इसमें आयु सीमा मांगी गई दोस्तों अठारह से लेकर तेईस साल के बीच में। अब इसके बीच में जो भी अभ्यर्थी हैं वो ये कभी नहीं चाहेंगे कि भर्ती को लेकर कोई कोर्ट जाए या इस तरह का कुछ भर्ती रुके। दोस्तों आपको कोर्ट, मैं सभी से कहूँगा कि कोर्ट दोस्तों आप मत जाइए, और भर्ती को लेकर दोस्तों अगर रुकती है फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। एक तो इतने सालों बाद भर्ती आ रही है दोस्तों, कोर्ट जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। उससे पहले दोस्तों इकतीस तारीख को जो देवभूमि बेरोजगार मंच के अध्यक्ष हैं, तो उन्होंने दोस्तों देहरादून में मुख्यमंत्री से मिलने का वो प्लान बनाया है। तो आप दोस्तों अगर आपकी एज ज़्यादा है, तेईस से लेकर ज़्यादा है, तो आप उनका साथ दे सकते हैं और वहाँ पर अधिक से अधिक मात्रा में पहुँच आपकी मांग दोस्तों पूरी हो सकती है जिनकी एज कम है। दोस्तों कोर्ट जाने की आप, जहाँ तक मुझे लगता है कि आपको कोर्ट नहीं जाना चाहिए। अगर फिर भर्ती रुकती है तो थोड़ा समय लगता है, तो फिर क्योंकि फिर औरों के लिए दिक्कत होती है। अगर दोस्तों आपकी एज नहीं हो रही है इसमें, क्योंकि दोस्तों आपके पास और भी पोस्ट हैं, एसआई की आने वाली है, आप उसकी तैयारी कर सकते हैं। पटवारी में ज़्यादा मांगा गया है, पटवारी क्योंकि पटवारी का ग्रेड पे भी अट्ठाईस सौ है, तो पटवारी में आप हो सकते हैं। फॉरेस्ट गार्ड में अट्ठाईस मांगा गया है। तो अब इस तरह का दोस्तों एज को लेकर मुझे लगता है कि आपको कोर्ट, जो अभ्यर्थी इस तरह कमेंट कर रहे हैं कि कोर्ट जा रहे हैं दोस्तों, तो आपको देवभूमि बेरोजगार मंच के अध्यक्ष या जो बेरोजगार संघ के दूसरा संघ है, तो उनका दोस्तों अगर वो इसको लेकर कुछ आंदोलन करते हैं, आंदोलन तो नहीं मुख्यमंत्री से मिलने वाले हैं मुख्यमंत्री से, तो आप उनका साथ दे सकते हैं। आपको वहाँ इकतीस तारीख को दोस्तों पहुँचना होगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कौन सी पोस्ट इसमें अच्छी है। अब पद दोस्तों कौन कौन से आ रखे हैं यहाँ पर, एक तो ये देखिए, एक तो फायरमैन है, इसी में महिलाओं के लिए, इसी में महिलाओं के लिए है। और जो ऊपर यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर है उत्तराखंड आरक्षी पुलिस और उत्तराखंड पीएससी आईआरबी, तो इसमें महिलाओं के लिए एक भी पद यहाँ देखने को नहीं मिला। महिलाओं ने जो सोचा था और कि लगभग चार सौ के आसपास पद आएंगे, लेकिन उनके लिए मिला है, कितने पद मिले हैं उनको, उनको मिले हैं, यहाँ पर दिखाता हूँ आपको, उनको मिले हैं सिर्फ और सिर्फ एक सौ तैंतीस पद। एक सौ तैंतीस पद सिर्फ महिलाओं को मिले हैं, बाकी जनरल में इकहत्तर हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए उन्नीस हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए तेरह पद हैं। तो महिलाओं के लिए भी इसमें ज़्यादा पद देखने को नहीं मिले। एसआई में भी अगर पद होंगे तो बहुत कम पद होंगे। तो एक तो एसआई में भी कुल मिला के दो सौ पोस्ट के आसपास आने वाली है।
दोस्तों महिलाओं के लिए तो बहुत कम पद है और इसी में भी आप हो सकते हैं 133 पद में। और इस बार मैं आपको बता दूँ कि जनपद वाइज जैसे उत्तर अल्मोड़ा जनपद के लिए इतनी पोस्ट होती थी, देहरादून के लिए इतनी पोस्ट, उधम सिंह नगर के लिए इतनी पोस्ट, देहरादून के लिए इतनी, चमोली के लिए इतनी, तो इस बार जनपद वाइज इसमें कुछ नहीं है, मेरिट के आधार पर होगा। और मुख्य बात क्या है वो हम जानते हैं, तो कौन सी पोस्ट अच्छी है वो भी अभी मैं आपको बताऊंगा। इसमें दोस्तों मेरिट के आधार पर आपका कि आपको कौन सी पोस्ट लेनी है वो आपको बाद में आपसे मांगा जाएगा कि आप किस पोस्ट पर जाना चाहते हैं, अभी आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, उत्तराखंड आरक्षी पुलिस के लिए कितनी पोस्ट हैं, सात सौ पिचासी है। और जो पुलिस पीएससी के लिए कितनी पोस्ट है, तो दो सौ इक्यानबे पोस्ट यहाँ पर है। कुल मिला के कितनी पोस्टें हैं, तो ये बहुत ज़्यादा पोस्टें हैं, लगभग लगभग कितना बैठेगा ये, लगभग इसको आठ सौ मान लें, फिर दो लगभग दोस्तों साढ़े दस ग्यारह सौ के आसपास ये बन रहा है। होमगार्ड के लिए भी पद है, तो होमगार्ड वाला ये पद है। बाकी एक्स सर्विसमैन तो सभी के लिए लगभग पद इसमें आए हुए हैं। तो जो होमगार्ड में है, कई अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि होमगार्ड में हम भर सकते हैं, तो आपको भी जो होमगार्ड में है उनके लिए भी पाँच वर्ष की छूट इसमें दी जा रही है। अब बात कर लेते हैं जो अगला प्रश्न है वो है कि एसआई की भर्ती इसमें कहाँ चलेगी। एसआई की विज्ञप्ति भी जारी होने वाली थी, तो एसआई की भर्ती के लिए दोस्तों एक हफ्ते का इंतजार आपको करना पड़ेगा। एक हफ्ते के भीतर कभी भी एसआई की विज्ञप्ति जारी हो सकती है। और क्योंकि अभी दोस्तों एलटी का रिजल्ट भी जारी होने वाला है, क्या पता आयोग के पास काम ज़्यादा हो और एलटी का रिजल्ट भी जारी होने वाला है, क्या पता जिस दिन एलटी का रिजल्ट जारी हो उसी दिन पुलिस की जो एसआई की भर्ती है, जो विज्ञप्ति है वो भी उस दिन जारी हो सकती है, जैसे कल दो विज्ञप्ति एक साथ जारी हुई थी। अब दोस्तों अगला सवाल है कि जो फिजिकल पहले होगा या फिर रिटर्न पहले होगा। तो दोस्तों इसमें बताया गया है कि फिजिकल पहले होगा, जो संवाद है इसमें लिख बताया गया है कि जो पुलिस भर्ती है पहले शारीरिक माप जोख तथा शारीरिक दक्षता परीक्षण के बाद उसके बाद लिखित परीक्षा संपन्न होगी। अब ये जो फिजिकल है इसको आयोग ने नहीं कराना है, आयोग इसको नहीं कराएगा, आयोग कराएगा सिर्फ पेपर, आयोग कराएगा सिर्फ पेपर। और फिजिकल जो होगा दोस्तों वो कराएगा Uttarakhand Police के द्वारा, इसका फिजिकल कराया जाएगा। अब कुछ अभ्यर्थी इस तरह से बात करते देखने को मिलते हैं कि पैसे देते हैं या इस तरह से पैसे देंगे हम करा लेंगे, इस तरह का बहुत से इस तरह के भी सुनने को आते हैं। लेकिन दोस्तों पुलिस विभाग सिर्फ पेपर कराएगा, नहीं सॉरी फिजिकल कराएगा और पेपर कराएगा आयोग, तो कहीं तक कोई दूर दूर तक चांस नहीं बनता है। जो इस तरह के नकारात्मक तरह के अभ्यर्थी भी होते हैं कि पैसे दे देंगे, इस तरह का करेंगे, बहुत से इस तरह के भी होते हैं। तो दोस्तों आपको बिल्कुल अपनी मेहनत करनी है। फिजिकल के लिए भी आपके पास अभी बहुत समय है और इसके अलावा फिर उसका फिजिकल होने के बाद दोस्तों दो महीने के भीतर आपका हो जाएगा रिटर्न एग्जाम। अब है कि अदर स्टेट वाले भर सकते हैं या नहीं, तो अदर स्टेट वाले दोस्तों जो भी हैं कई, क्योंकि और राज्यों में भी यूपी से भी कमेंट आए, बिहार से भी आए, और क्योंकि वीडियो वहाँ तक गई होगी उन तक गई होगी, तो आप नहीं भर सकते इसके लिए। जो अदर राज्य के हैं वो इसके लिए फॉर्म नहीं भर सकते हैं।
दोस्तों इसके अलावा सेवायोजन में पंजीकरण नहीं है तो क्या हम फॉर्म भर सकते हैं? जी हाँ, फॉर्म आप भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप फॉर्म भर सकते हैं। अगर और राज्य से पढ़ा है, कहीं और से पढ़ा है, सीबीएसई से पढ़ा है, तब आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं या नहीं? जी हाँ, कर सकते हैं दोस्तों। डोमिसाइल आपका उत्तराखंड का होना चाहिए, आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अगला जो है कि बंदी रक्षक का फॉर्म तो बहुत पहले भरे गए थे, बंदी रक्षक का फिजिकल भी दोस्तों पुलिस के साथ ही होने वाला है। अब क्योंकि बंदी रक्षक के फॉर्म बहुत पहले भरे गए थे, पटवारी के समय उससे आसपास ही भरे गए थे, उससे पहले भरे गए थे, तो जो बंदी रक्षक का है लगभग की 200 कितनी पद हैं, 222 तेईस जितनी पद हैं, उसका फिजिकल भी 1521 तो ये हो गए कांस्टेबल, और बाकी जो 200 हैं लगभग सत्रह अठारह सौ पद ये हो गए, बाकी 200 पद ये मान लीजिए कि किसके हैं, एसआई के हैं, तो इनका फिजिकल लगभग 2000 पद ऊपर आप ये मान सकते हैं। 2000 पद दोस्तों उत्तराखंड में इतनी बड़ी भर्ती दोस्तों एक साथ ही 2000 पद ये होंगे, इनका फिजिकल एक ही साथ होगा। पुलिस विभाग को कराना है फिजिकल, इनका फिजिकल एक ही साथ होगा जिन्होंने पहले फॉर्म भरा है। और सिलेबस भी बंदी रक्षक का सिलेबस हो गया, इसके अलावा पुलिस कांस्टेबल का जो सिलेबस है वो भी दोस्तों सेम ही रहने वाला है। एसआई का भी अब देखने वाली बात होगी कि विज्ञप्ति में किस तरह का सिलेबस होता है, वो सब सेम है, पेपर दोनों का सेम सेम ही होगा, लगभग एक ही तरह का होगा। या फिर ऐसा हो सकता है कि, या खैर ऐसा तो नहीं होगा जहाँ तक मुझे लगता है कि बंदी रक्षक का भी और पुलिस का भी एक ही दिन पेपर करा दिया जाए, तो या फिर जैसे वीडियो को पूरा क्लब करके पेपर कराया गया, वीडियो वीडियो सारे, तो ऐसा तो है देखने वाली बात होगी कि क्या होता है। लेकिन जहाँ तक है अलग अलग विज्ञापन जारी हुआ है तो अलग अलग ही इसमें होगा। बाकी फिजिकल एक साथ होगा और बाकी रिटर्न एग्जाम भी लगभग या तो एक आध हफ्ते पीछे होगा, लगभग एक ही समय होगा, बाकी रिजल्ट भी एक ही समय आएगा। बाकी दोस्तों फिजिकल पहले ही हो रहा है और फिजिकल के लिए आपको फिजिकल में आपको अच्छे नंबर जरूर लाने हैं। कोशिश करना कि दोस्तों सतासी अठासी से लेकर नब्बे के आसपास आप फिजिकल बनाएं, नब्बे से जो ज़्यादा तगड़े हैं नब्बे से ज़्यादा करें, बाकी नब्बे के आसपास आप फिजिकल बनाएं। और टारगेट दोस्तों अगर नब्बे आप यहाँ ले जाते हैं सौ में से तो नब्बे तो यही हो गए, साठ यहाँ लाएंगे जीके में तो एक सौ पचास पहुँच रहे हैं, और इसके अलावा सत्तर आप ले आ पाएंगे तो लगभग लगभग दोस्तों डेढ़ सौ की मेरिट, डेढ़ सौ से ऊपर ही आपको रखनी है। क्योंकि दोस्तों इस बार जनपद वाइज ऐसा कुछ नहीं है, मेरिट के आधार पर है जनपद वाइज दोस्तों, क्योंकि फिजिकल के लिए आप जैसे अभी आपको दिखाता हूँ यहाँ पर नीचे, और न्यूनतम दोस्तों पचास अंक यहाँ पर कहा गया है, पचास अगर आप नहीं प्राप्त कर पाते हैं चाहे महिला पुरुष हो तो आप बाहर हो जाएंगे। और यहाँ पर आप पचास साठ लागे तो, तो भी फिर आपको उम्मीद आप छोड़ दीजिए कि फिजिकल आपका साठ का बन रहा है, सत्तर का बन रहा है, तो फिर रिटर्न में आपको कितनी मेहनत करनी पड़ेगी। तो फिर आप यहाँ ना तो आप फिजिकल में उतना अच्छा कर पा रहे हैं ना ही फिर रिटर्न एग्जाम में। तो सत्तर से लेकर अस्सी से कम ही आपका फिजिकल नहीं रखना है, ज़्यादा ही आपको रखना है, वरना फिर कोई फ़ायदा नहीं, फिर ये मौका भी आपके हाथ से चले जाएगा। तो फिजिकल के लिए भी आपको जी जान लगानी है, क्योंकि पेपर में से सौ में से सौ तो लाएंगे नहीं, नब्बे भी लाएंगे तो कुछ एक आध लागे, बहुत कम लाएंगे, तो इतना आसान होता नहीं है। तो फिजिकल में भी आपको करनी है अभी से, क्योंकि समय है, खुद पर आपको ध्यान देना होगा। तो यहाँ पर देखते हैं शारीरिक दक्षता और लिखित परीक्षा के लिए केंद्र का चयन। ऑनलाइन आवेदन पत्र में अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता परीक्षण और लिखित परीक्षा के लिए केंद्र का अलग-अलग विकल्प उपलब्ध होगा। वह अभ्यर्थियों को दोनों विकल्प में चयन अभ्यर्थियों को दोनों विकल्प में चयन करना होगा। दोनों परीक्षा के लिए एक ही या अलग-अलग विकल्प भी अनुमन्य है।
तो दोस्तों जैसे मैं अल्मोड़ा से हूँ, अगर आप अल्मोड़ा से हैं तो दोस्तों अगर आप फिजिकल के लिए अल्मोड़ा अगर आप देना चाहते हैं फिजिकल में, क्योंकि पुलिस विभाग फिजिकल कराएगा जितने भी होंगे, क्योंकि पदों की कोई नहीं है कि अल्मोड़ा से इतने पद हैं, जितने भी अल्मोड़ा के अभ्यर्थी या जो और जनपद से हैं, अगर वो अल्मोड़ा में फिजिकल देना चाहते हैं, फिजिकल यहाँ टिक कर रहे हैं फिजिकल के लिए, तो आपका फिजिकल यहाँ होगा। अगर आप अल्मोड़ा से हैं, फिजिकल अगर आप नैनी सॉरी फिजिकल अल्मोड़ा में दे दिया, पेपर आप हल्द्वानी में देना चाहते हैं माना आप, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। या फिर आप दोनों चीज़ फिजिकल भी अल्मोड़ा ही ले सकते हैं, रिटर्न एग्जाम भी सेंटर आपको अल्मोड़ा मिल जाएगा। ऐसा ही है, ऐसा ही हर जनपद के लिए। तो दोनों आपको या क्योंकि अपने जनपद में ही करना, ऐसा कुछ नहीं है कि दूसरे जनपद में, ऐसा नहीं है कि हर जनपद के लिए अलग अलग इतने पद, कहीं किस जनपद के लिए कितने पद आए, ऐसा पद वाइज भी कुछ नहीं है, क्योंकि मेरिट के आधार पर ही चयन होगा। जैसे दोस्तों क्या होता था, पटवारी में पिछली बार तक जनपद वाइज पोस्ट आती थी, वीडियो में जनपद वाइज पोस्ट आती थी, लेकिन इस बार जनपद वाइज पोस्ट नहीं है, क्योंकि एक ही मेरिट बनेगी। एसआई में भी ऐसा जनपद वाइज पोस्ट कुछ नहीं बनती, ऑल पूरी उत्तराखंड मेरिट बनेगी। तो इसमें ठीक भी रहता है कि जनपद वाइज में कहीं मेरिट कम चली जाती, कहीं कुछ, कहीं दूसरे जनपद से जहाँ ज़्यादा पद होते हैं वहीं से सभी भर देते हैं। जैसे पिछली बार पटवारी में हुआ था, अल्मोड़ा से 102 पोस्ट थी पटवारी के लिए, और क्योंकि इतनी पोस्ट और किसी जनपद में थी नहीं, कुल चार सौ चौंसठ पद थे और 102 पोस्ट अल्मोड़ा के लिए थे पटवारी के लिए। तो सभी ने जो जो पढ़ने वाले हैं सभी ने अल्मोड़ा से भर दिया, और जनरल की मेरिट कितनी की एक सौ अट्ठावन के आसपास इतनी चलेगी, बताओ, सभी ने अल्मोड़ा से भर दिया, तो फिर ऐसा होता है। तो इस बार खैर जनपद वाइज इसमें है नहीं, मेरिट के आधार पर ही चयन इसमें होने वाला है। बाकी रही बात कौन सी पोस्ट अच्छी है, पोस्ट दोस्तों सभी ठीक है, कोई ना कहीं कोई ना कोई कोई ना कोई जरूर ज्वाइन करेगा। अगर आप पढ़ने वाले हैं, अगर आप चाहते हैं कि कुछ आगे को भी आप करना चाहते हैं, तो मुझे जो लगता है दोस्तों फायरमैन ठीक है, फायरमैन को आप ले लीजिएगा, क्योंकि फायरमैन में चार सौ पैंतालीस पोस्ट हैं। अब इतनों का ही मिलेगा, क्योंकि और जो पोस्ट हैं और वो भी तो भरेंगे, ऐसा भी नहीं है। तो फायरमैन में थोड़ा ये रहता है कि थोड़ा आराम रहता है। बाकी सिविल पुलिस के लिए तो दोस्तों कहीं भी थोड़ी भाग दौड़ बड़ी रहती है, लेकिन ठीक है, यहाँ भी रहकर आप यहाँ भी रहकर बड़े बड़े एग्जाम आप निकाल सकते हैं अगर आपको ज़्यादा बाद में पढ़ना है। बाकी पीएससी में भी ठीक ही है, पीएससी में तो खैर रुद्रपुर हरिद्वार यहीं आपको रहना पड़ता है, देहरादून यहीं जनपदों में रहना पड़ता है, इधर उधर आपकी नहीं लगती है। इनमें जो पीएससी वाले इनकी बटालियन अलग होती है। बाकी आरक्षी के लिए जो है इसमें तो कहीं भी आपकी ड्यूटी लग सकती है। बाकी सभी ठीक है, ऐसा नहीं है कि बाकी फायरमैन अगर आप लेना चाहें, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो फायरमैन ज़्यादा ठीक है। दोस्तों ये थी आज की जानकारी। अगर आपके मन में इसके अलावा कोई और सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और बाकी दोस्तों जिस दिन फॉर्म भरने लग जाएंगे तीन जनवरी को, उस दिन मैं फिर से वीडियो बनाऊंगा। और इसके अलावा तो जो एज को लेकर है कि कोर्ट जाने को लेकर दोस्तों फॉर्म भरने फॉर्म भरने की अंतिम दिनांक से पहले तक कुछ ना कुछ सुधार सोलह फरवरी से लेकर पहले तक दोस्तों कोई ना कुछ सुधार जरूर होगा, इसमें सभी को मौका मिलेगा। बाकी अगर नहीं हो पाता है, माना नहीं बढ़ती एज, तो आपको पटवारी के लिए दोस्तों अभी इतना समय मिल रहा है, छः सात महीने मिल रहे हैं, तो ये मौका भुना लीजिए, तो पटवारी में आपका हो जाएगा। बाकी और भी जो एसआई में आप निकाल सकते हैं, तो अब नहीं बढ़ रहे तो आप क्या करोगे, तो और ना कुछ ना कुछ आपको जरूर करना पड़ेगा। तो ये थी दोस्तों आज की जानकारी। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा इस तरह के अपडेट पाने के लिए। तो thank you friend, thank you so much.